और लालू जी इसी की पाटी इसमें कहा तो मत है। सत्ता में भी वही, विरोध में भी वही। आज विरोधी दल के नेता भी महाई और पेटा ही बने। कोई तीसरे को नहीं बनाए। जतरा खड़ाब हो गया। नमस्कार आप देखरें सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ हर्शिता प्रताप सिंग्ग। समराच चौधरी ने जम कर तंशकसा है। कहाए कि वो सही कहते हैं बाप की ही पाटी है। लालू यादव और तेश्वी यादव की ही पाटी है। सत्ता में भी वही रहते हैं और विरोध में भी वही रहते हैं। विपक्ष के नेता भी मा और बेटे ही बने यानी की बोधित करने वाले थे वो मंच तूट गया उस दोरान तमाम नेता भी मंच पर मौझूद थे सभा को सम्बोधित भी किया जा रहा था और जैसी ही मंच तूटा था तमाम नेता मंच से गिर पड़े थे इस पर भी डिप्टी सीम समराट शौधरी ने तंच का सार कह दिया बोधि दल के नेता भी महाई और बेटा ही बने कोई तीसरे को नहीं बनाए जनता समझ चुकी है कि सिर्फ परिवार के लोग ही परिवार की पाटी है जातरा खराब हो गया आपने सुना डिप्टी सीम समराट शौधरी जमकर लालू यादव और उनके परिवार पर तंच कस्ते नजर आए एक और कह दिया कि तेश्वी यादव ठीक ही कह रहे हैं कि ये पिता और बेटे की ही पाटी है सत्ता में भी वही रहते हैं और विरोध में भी यात की नेता भी मा और बेटे ही बने यानि की राबरी देवी और तेश्वी यादव ही बने साथ ही उनसे जब पूछा गया कि तेश्वी यादव ने आज से जन्विश्वास यातरा की शिरुवात की है इसका उनको कितना फायदा होगा इस पर समराट शौधरी ने परटवार करते कोई फायदा नहीं होने वाला है जो जनता है वो अब बखुबी समझ चुकी है कि इनकी पार्टी केवल परिवार की पार्टी है केवल परिवारवादी पार्टी है इससे जादा कुछ नहीं है तो वहीं जैसा कि हमने आपको बताया शिवहर में जिस मंच से तेश्वीयादव सभा को संबोधित करने वाले थे वो तेश्वी आदफ के पहुचने से पहले ही तूट कर गिर गई तमाम नेता जो उस वक्त से मंच पर मौजूद थे वो भी नीचे गिर पड़े इस पर भी तंच कस्तेवे समराच चौधरी ने कह दिया कि तेश्वी आदफ का जतरा ही क्या कुछ कहते नजर आए डिप्टी सी एम समराच चौधरी हमने आपको सुनाया फिलहार इस खबर में इतना ही अब आगे की खबरों के लिए देखते रहे सिटी पोस्क्राइब इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यव मुझ बाहु हुआ झाल